नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे पेंटागन में Indian Defence Attache को दी गई अनएस्कॉर्ट एक्सेस के बारे में और उसका क्या महत्व है। भारत और अमेरिका के बीच संबंधों को और मजबूत बनाने हेतु अमेरिका की ओर से एक स्वागत योग्य पहल की गई है। अमेरिकी रक्षा मुख्यालय पेंटागन में भारतीय रक्षा अधिकारी Indian Defence Attache बेरोक टोक आवाजाही कर सकेंगे। उन्हें unescorted एक्सेस की सुविधा दे दी गई है। India House America में भारतीय राजदूत द्वारा स्वतंत्रता दिवस पर आयोजित एक कार्यक्रम में अमेरिकी वायुसेना के सचिव Frank Kendall ने इसका ऐलान किया। वायुसेना सचिव Frank Kendall ने कहा कि 15 अगस्त से भारतीय रक्षा टीम की पेंटागन में बेरोक टोक आवाजाही हो सकेगी। बता दें कि डिफेंस अटाशे आमतौर पर किसी देश के राजनयिक मिशन में सैन्य अधिकारी होते हैं। भारत और अमेरिका के बीच सैन्य संबंध लगातार मजबूत होते जा रहे हैं। यही कारण है कि अब unescorted एक्सेस की सुविधा प्रदान कर दी गई है। अमेरिकी वायुसेना के सचिव Frank Kendall ने कहा, यह कदम भारत के साथ हमारे नज़दीकी संबंधों के चलते और बड़ी साझेदारी को ध्यान में रखकर उठाया गया है। बता दें कि इस अमेरिकी कदम की महत्ता को समझाने के लिए वायुसेना सचिव केंडल ने खुद का ही उदाहरण दे डाला। उन्होंने कहा कि यदि आपको लगता है कि पेंटागन में बिना सुरक्षा जांच के जाना कोई बड़ी बात नहीं है, तो बता दूं कि मैं भी बिना एस्कॉर्ट के वहां नहीं जा सकता हूं। अमेरिकी रक्षा मुख्यालय पेंटागन में प्रवेश की अनुमति पाना बेहद मुश्किल काम माना जाता है। यहाँ तक कि अमेरिकी नागरिक भी उच्च स्तरीय सुरक्षा मंजूरी के बिना वहाँ नहीं जा सकते हैं। केंडल ने कहा कि भारत वह देश है जिसके साथ हम किसी अन्य देश की तुलना में सबसे ज़्यादा संयुक्त अभ्यास किया करते हैं। हमारे बीच दीर्घकालिक करीबी संबंध हैं। समय के साथ हमने संबंधों को और मजबूत बनाया है। केंडल ने यह भी कहा कि विगत वर्षों में the defence trade and technology संबंधी पहल मजबूत हुई है। अमेरिकी रक्षा अधिकारी केंडल ने कहा कि हाल ही में यानी एक साल पहले हमने ड्रोन बनाने में सहयोग का कार्यक्रम शुरू किया है। हम प्रौद्योगिकी हस्तांतरण में जुटे हैं और लंबे समय से कई कार्यक्रम सफलतापूर्वक चला रहे हैं और यह सिलसिला जारी रहेगा। कैंडल ने पूर्ववर्ती ओबामा प्रशासन के दौरान भारत संबंधी मुद्दों पर काम किया था। उन्होंने कहा कि उस वक्त भी तब राष्ट्रीय सुरक्षा क्षेत्र में भारत के साथ संबंधों को मजबूत करने की उनकी दिली इच्छा थी। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए और हाँ, इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।